नमस्कार, स्वांगत हैं आपका प्रभार प्रकाशन के हमारे यूटूब चानल पर अगर आप हमारे चानल पर फैली बारा हैं तो हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले चले शुरुआत करते हैं आज की वीडियो से साथ जुलाई 1896 की बात है जब मुंबाई में ल्यूमियर भायों की फिल्म लगी हुई थी जिसमें सिर्फ प्रिटिश लोगों को ही आमंतरित किया गया था क्योंकि वाट्सन होटल के बाहर एक तक्ती लगी रहती जिस पर लिखा होता भारती और कुट्टे होटल में नहीं आ सकते हैं एक भारती और गोग पती भी फिल्में देखना चाहता था लेकिन उन्हें वाट्सन होटल में प्रवेश नहीं मिला इस घटना की दो साल बाद ही वाट्सन होटल की सारे शोभा धूमिल कर दे एक ऐसे भवे ताशमेल होटल का निर्मान उस भारती और गोग पती ने शुरू करवाया बाद साल 1903 की है जब ये भवे सुन्दर होटल बनकर त्यार हो गया कुछ समय तक इस होटल की दर्वाजे पर एक तक्ती भी लटकती थी जिस पर लिखा होता प्रिटिश और बिल्या अंदर नहीं आ सकती है इस होटल का निर्मान करवाने वाले कोई और नहीं बलकि टाटा समू के संस्थापक जमशेट जी टाटा थे आज उनकी पूर्णे दिथी है जमशेट जी टाटा का जनम 3 माश 1849 में दक्षिनी गुजरात के नफसारी में एक पार्सी परिवार में हुआ उनके पिता का नाम नुसीरवान जी और माता का नाम जीवन बाई टाटा था उनके पिता अपने खांदान में अपना ववसाय करने वाले पहले व्यक्ती रहे वही मात्र 14 वर्ष के आयू में ही चमशेट जी अपने पिता के साथ बंबई आ गए और ववसाय की दुनिया में कदम रखा चोटी उम्र में ही उन्होंने अपने पिता का साथ देना शुरू कर दिया जब वह 17 साल के थे तब उन्होंने मुंबई के एलफिस्टन कॉलेज में प्रवेश लिया और दो साल बाद यानि कि साल 1858 में क्रीन स्कोलर के रूप में उत्रीन हुए और पिता के वफसाई में पूरी तरह लग गए इसके बाद उनका विभा हीरा बाई दबू के साथ करा दिया गया जमशे जी ने अपने शिक्षा पूरी करने के बाद एक वकील के साथ काम करना शुरू किया लेकिन उसमें उनका मन नहीं लगा उन्होंने वकील का दफतर छोड़ कर अपने पिता के वफसाई में हाथ बादना उचित समझा वफसाई में उन्हें काफिर उची थी अंतावे सफल वफसाई बनने के गुन श्रीगी सीख गए इस दोरान उन्होंने विपार की बरीकियों को समझा वेपार के प्रती पेटे की लगन और क्रमत्ता को देखकर नस्रवान जी बहुत प्रसन हुए अब वे अपने वफसाई भारत के भार फैलाना चाते थे इस उदेश्य को पूरा करने के लिए उन्होंने जमशेच जी को चीन भेजा जमशेच जीन ने होंकोंग और शिंगाई जैसे बड़े नगरों में अपने वेपार की शाखाई खोली उन्होंने चीन में रहेकर भार की अर्फ विवस्ता का भी अध्यन किया अपने वेपार को विस्तार देने की कड़ी में वे लंडन भी गए उस समय उनकी उम्र केवल 25 वर्ष थी उन्होंने लंडन में सूती वस्तर उगोग पर अधिक ध्यान दिया जमशेच जी टाटा के बारे में और अधिक जानकारी के लिए प्रभात प्रकाशन दुवारा प्रकाशित आ स्चीर हिमसेल जमशेच जी टाटा अकंप्लीट पायोग्राफी जमशेच जी टाटा और टाटा एक कॉर्परेट प्राइंट का विकास जैसी पुस्तोकों की मदद ले सकते हैं 29 साल की उमर तक जमशेच जी टाटा अपने पता जी के साथ ही काम करते रहे मई 1868 में उन्होंने 21,000 रुपयों के साथ अपना खुद का वफसाईच शुरू किया सबसे पहले उन्होंने एक दिवालिया टेल खार खाना खरीदा और उसे एक रूई के खार खाने में तबदील कर दिया और उसका नाम बदल कर अलेकसेंडर मिल रख दिया दो साल बाद उन्होंने उसे अच्छे मुनाफिक के साथ बेश दिया इस पैसे के साथ उन्होंने नागपूर में 1874 में एक रूई का कार खाना लगाया महारानी विक्टोरिया ने उन्ही दिनों भारत की रानी का खिताब हासिल किया था और जमशेद जी टाटा ने भी वक्त को समझते हुए कार खाने का नाव इंप्रेसस मिल रखा उगोगी विकास कारियों में जमशेद जी यही नहीं रुके उन्होंने देश के सफल उगोगी करन के लिए स्ताप कार खानों की स्तापना की मैंतुपूर योजना बनाई लंका शायर से बरी वस्त्रकी उत्पादन विधी और उसके लिए उप्रिक चलवायू का अध्यन किया जिसके बार वे भारत लोटे और इसके वेपार के लिए उन्होंने नागपूर को चुना और वहां वातूनी कुलित सूथ मिलो की स्तापना की भारते उगोगी क्षेतर में जमशेजी का योग असाधारन महत्व रगता है उन्होंने भारते उगोगी की विकास का मार्क ऐसे समय में प्रश्चस्त किया जब उस दिशा में केवल यूरोपिय विशेष अंग्रेज ही कुशल समझे जाते थे लेकिन उस दौर में जमशेजी टाटा ने अपने कामों से अपने साथ साथ देश का भी नाम किया आज़ी के दिन यानी 19 मैं 1904 खो चर्मनी में उनकी मिर्थियो हो गए दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए हो तो से दोस्तक साथ भी ज़रूर शेर करें झाल